एक explosion blow a rock into the three pieces, ठीक है, एक explosion एक rock है, एक piece of rock है, और piece of rock थीरी पार्ट में break हुआ, the two part fly at right angle to each other, and one kg, first part moving with velocity 12, and two kg part moving with velocity 5 meter per second, दो नो perpendicular है, the third part fly up with velocity 4 मास, देखो, question को समझो, वीडियो पर्च करो, और solve करने की कोशिश करो, ऐसा question मैं काफ़ी बार करवाद दिया हूँ, और आया भी है, ठीक है, अगर एक piece of rock है, जो x y plane में मालो रखा हुआ है, अब इसके दो piece हुए, एक piece इधर जा रहा, positive x axis में, वो उसका mass 1 kg है, और वो 12 मीटर पर सेकेंड से इधर जा रहा है, दूसरा जो piece है, वो उपर जा रहा, perpendicular 2 kg है, ठीक है, ये 2 kg है, और 8 मीटर पर सेकेंड से वापस इधर जा रहा है, तो तीसरा वाला किदर जाएगा, आपको पता है कि तीसरा वाला, अगर ये दोनों rest में थे, तो इन दोनों क जो net momentum है, वो इधर कहीं आएगा, तीक है, इधर कहीं आएगा net momentum, जो horizontal से theta degree पर होगा, इसका मतले बेख हुआ, यो तीसरा वाला piece है, उसको वो इधर कहीं जा रहा होगा, जो की horizontal से theta degree पर, तभी तो जाकर net momentum 0 होगा, तीक है, initial momentum 0 था, तो final momentum भी 0 होना चाहिए, तो इन दोनो अगर net momentum इधर गया, तो तीसरा वाला इधर ही जाएगा, तभी तो net momentum 0 होगा, cancel करके, तो third part fly up with velocity, इसकी velocity 4 meter per second, और इसकी mass हमें नहीं पता, वो ही हमें calculate करना है, तो सबसे पहले momentum इनिशल, इसका momentum आ गया, 12 mass, और इसका momentum आ गया, 8 multiplied by 2 is equal to 10, तो net momentum आ जाएगा, net momentum आ जाएग वो 12 का square, और plus 10 का square, under root, this is the net momentum, ये इसका आ जाएगा, net momentum, जो की इन दोनों का, इस momentum और इस momentum का resultant इधर आ जाएगा, और ये momentum, ये momentum, इसके momentum के equal होगा, और ये आ जाएगा 4M, this momentum must be equal to 4M, यहां से मुझे mass की value पता चल जाएगी, तो यहां से मुझे mass की value पता चल जाएगी, इसको calculate कर लो, ये जाएगा 144 और प्लस 100, under root, is equal to 4M, ठीक है, need momentum फोर, यह 244, ठीक है, और ये जाएगा 16M, ठीक है, 144 और ये 1 का square, देखो, एक मिनिट सही है, तो ये जाएगा 12, 12 वीधर सही, एक net momentum, mass multiplied by velocity, और यहां पर गलती हुगा, हट दूना 16 होगा, 10 थोड़ी होगा, यहां जोड दिया हूँ मैं, ठीक है, ये 16 होगा, तो ये जाएगा 16, ठीक है, तो ये जाएगा 16 का square, ठीक है, 16 का square, तो ये जाएगा 256, ठीक है, ये जाएगा 250, 256, तो 256, और ये जाएगा, 356, ठीक है, 256, और ये 12 आजाएगा, ये 12 आजाएगा, तो 144, देखो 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 यहां पर, ये 256 और 144, ये काट दो, ठीक है, 2 over 3, 2 over 3, और ये 400, तो ये आजाएगा, 400 under root, 400 under root, मतलब 20 is equal to 4M, ठीक है, ये काट दो, ठीक है, ये 144, ये समझ रहा न, अरे समझ रहा न, भई, काहां गलती हुआ था, ये 12 आजाएगा, और ये 16 हुआ, 12 आजाएगा, तो ये 16 हुआ, 12 आजाएगा, तो ये जाएगा, 20, ठीक है, 20 divided by 4M, तो 4M की जो value आजाएगा, ये 5 kg, ठीक है, क्लियर है, तो ये आजाएगा, हम लोग का 5 kg, जो final solution ये है, this is the final solution, little bit